लग भी गया लगा पता लगा पता ऐसे डर रहे थे फाल तुमें तो कल की रात दोस्तों मेरी जिंदगी की सबसे खराब रात आप मान सकते हैं क्योंकि कुछ चीजे रात को इतनी ज्यादा बढ़ गई थी मतलब क्या ही बोले दोस्तों अभी जो है सुबा के लगवा ग्यारा बज़ रहे हैं और मम्मी शिवानी पीछे से आ रही है अज्जु भाई पीछे कड़े हम सब लोग मिलके जा रहे हैं हॉस्पिटल एंड गाइस उससे भी ज्यादा बैर नियूस तो यह थी कि ममी भी रात को बिमार हो गए थे मैं आपको क्या हुआ था मेरे को थोड़ी गय अब जादा हो रखी है तो फिलाल अभी यम जा रहे हैं हॉस्पिटल की तरफ तो फट फट से मैं गाडी पहले ओडर कर लेता हूँ क्या बात है चड्डी में बड़े सुच्छा फ़लो हसलो हाई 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 है चडडी वनिया अब दी आपक ता बता हुए मैं सब्दा श्ट तुमने मुझे रात को नहीं हस रही थी और गाड़ी वाले को मैंने जस्ट फॉन कर दिया है तो उसने का कि थोड़ी देर में पहुंच जाएगा बस रोड में थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा तो फाइनली यह रही गाड़ी तो यह गाड़ी पहुंच लिए जुगा गया मैं लगेर को मैं घरया है क्लिक का टॉप वहाँ चिकन लगस्टी साय cry दिर दुचे पहल उप जएक भा थे भाज़ीं एंप्राव में इस भाज़ी फाट लड़कीयों चाहा इता जृजहा झाबनाह्कर है थेस्टीजही है पाहे शो माच उप्राटइ कर गशने देमें पासे जीगा लग भी गया, लगा पता? लगा पता? ऐसे डर रहे थे फालतु में तो फाइनली अभी हम सारे के सारे लोग जो वो लोट चुकिया होस्पिटल से सही बताओं तो all over experience सही रहा बट इंजेक्शन को लेकर थोड़ा सा डर लगता है मुझे मतलब पता भी नहीं चला मैं तुम्हें पता भी नहीं चला जैसे वो इंजेक्शन लगा है तुम्हें नहीं पता था मैं ऐसे पीछे से कितना सक्त है अपने आपक को इससे किर लेखता है नहीं अपने बता नहीं हो एपन финन टीर्भा से छनय वेपन आपकी तवित कैसे अभी तो अरही पोछी का थ्लंध मुझने के लिए तो फिरसे जो योड़ बन ता डर्ब स्टार्ट अभी बैठना ही पड़ेगा जब तक कि बलड चलता है ना भाई बलड का जब रुक जाता है ना तो होती है बुरी हालत यह देखो माचल बाली पूरी हेल्फ करते हुए मार्केट से आने के बाद सीधा मैं लेट किया था अभी बताओं तो थोड़ी सी सही लग रही है हालत पहले के मुकाबले और लगफग टाइम अभी आठ बजने को आए आप देख सकते हैं यहां पर अगर तुम देखोगे भाई तो मैं लगफग लगफग 2000 की द्वाईयां ल दर से गर्म हो जा रही है उसके बाद फिर थोड़ा चक्कर सा महसूस हो रहा है मिलकु सीधा नीद आ जा रही है थोड़ा सुन सा चल रहा है दिमा खैर अभी उठ गया हूं तो थोड़ी सी फिर से हुटके कोशिश करनी पड़ेगी उसके बाद चलने लाइक हो जाओंगा फिर चलके ऊपर देखते हैं कि ऊपर क्या क्या चल रहा है जोजी जोजी तो यहां पर आप देख सकते हो भाई जोजी बैखा है वहाँ माचल वाली जी आप क्या कर रहे हो खाना मना रहे हो खाना मना रहे हो अच्छा रेस्पी देख रहे हो खाना खिलाने के लिए बैसे सह क्योंकि बहुत ज्यादा जिसको गोलते हैं वो केर जो शिवानी ने करी है और उसके लावा दोस्तों कुछ लोग यह भी पूछ रहे थे कि जाना का वे है शिवानी को अने इधर देख लो तो अभी बता दूं कि शिवानी को जाना यहाँ पर मनिमहेश यातरा होती है उसको प इसके से काया है onsISE कुई लाग आपी जोई ऊपने टूरश पे में चानानी चाहिए रारी है डिल है रुए वीड़ खuspוא हम ड्रॉब रॉड़ कहा हुआ भाल ॉए तो मैं एही बोल रहा है तो मैंनिवे शयाथर्वारू के लिए रहा है कुछ लोग अभी परमेशन दे जाने की तो अभी फिलाल देख रही है शिवानी और फिर आपी तो मजी आसे हलात में छोड़ के जास्तिया नहीं हाँ वो भी है जब भी वन बनाती होगी में चली जाओंगी तब कुछ न कुछ हो जाता कोई न कोई बीमार हो जाता है अब एले ये बीमार पढ़ गी तो मैं बीमार पढ़ गया बीमार बहुत कम पढ़ता हो बट अब क्या हो ले दोस्तों और यहां पर आप देख सकते हो अरी यहां चोरी कर दिया है यह क्या हो रहा है यह एज़ गिफ्ट किसकी ताज बताना यह ज़िए वा कॉलरी नहीं देख इस gift के ओपर अपना नाम लेक ही है मुमी तो यहाँ दो परमोर को पेज़ना चापना दो आपना परमोर को बिलोगा है तो इसको पकड़ा है कब आपने की मजहाँ मैंने कालोब ले जो पता तो क्यों पड़ाई लेकर आया मेरे तोड़ी आगी है स्क्राश्यूंस, मैरे मेरे देख एक है। मैं आप मने, मैं मेरे देख ड्सादी भूग नहीं है मैं पूड़ी की दीन है भाद रहे है बात हो गज़ी ना? बस दीन होगी है बाक यार मम्मी की तो मज़ आपे जारे तल शादी में जारे मेरी थोड़ी आद नी आई गी एना ना नी थोड़ी आद नी थोड़ी किसी नी बढ़ा कि मैंने तो नहीं तो नहीं आपको थोड़ा एने लगे सच बताओं तो मम्मी रहती है घर में पहले मतलब दिख्शो की शादी एकदम से हो गई ओपर से पलू यहां पर नहीं है पलू भी चली गी है उसका एक्जाम था ठीक है अभी तक आई नहीं तो हम घर में ना कुल्मला के चारी लोग बचे मैं मम्मी और रिया और शिवानी त और फिर भला ऐसे में आप भीमार पड़ जाएं तो आपको हर एक इनसान की याद आती है इसकी केर जादा करती थी ममी की भी आती है कि सारा देती है तो अभी कल परस्तो को शिवानी भी चले जाएगी तो I don't know यार कैसे क्या से क्या चीज़े काम करेंगी तो गाइस अभी एक इम खाने काता स apostles and me a Jojo के good havet पीतााती है जो जाज आज आज अवाऊचार दो कि मैं जभी बैठे कान काई everybody बैट जाएगा यह, अभी सारे के सारे लोग जो है मिलके वो खा रे हैं खाना और खाने मैं आज बनी है और साथ यहाँ पर दिख सकते हैं भागयर है रखा हुआ है चटनी है जब से मैं बिमार हुआ है तब से मैं खाना बिल्कुल ही नहीं खाया और आज ट्राइक करूंगा चटनी तो बड़ी धेरों में बना दिया या बनाई किस चीज की पदीने की लिए बनाई अरे तुम पहले बोल लेते हैं तुम क्या सोच रहे हैं कि मैं इतना कुछ क्या से खा अब ही ओ गया है तुम जाए जो अब ही हो गया है तो आप जिक सकते हैं जीतनी उमीद की थी उतना दो नहीं खा पाया इतने या टाले थे वो खा लिया लेकल पहले से ज़्या खाया ना यह ज़िए बताउ तो नमत थोड़ा मैं को कम लग रहा था ठीक है मैरे को कम लग रह चल रही थे डॉक्टर ना मुझे बोला कि दूद के अंदर जो है वो गल्गोस मिक्स करके पीना है ठीक है और ना अभी अपने घर में बहुत सारा दूद है तो सच बताऊ तो कोई भी दूद नी पीता रही है तो पीती है दूद कब हो तो कब वोलता है मन सब का दूद पी करूद कर के während tackle मेरे अंदर तो फोड़ी थोड़ी गर्म होता है थेंडा हो ताया कर खंड घर्म अरमे अधिनें घर्म होजाब्य थेंड़ाद दूद जिद रही है अग YEAR तो मेरेईग का में डreg dár गफ़ṇ kika में शचाह दूद किरों मैरेख है भॉं मेडिसेन लगा दोगा मझे लगा देंगी और बीच बीच में यह भी एक लेक्या था आपको पता जिलूड़ी होता है यह जो पल्स ऑक्सिमींटर होता है जिसमें की पता चल जाता है कि हमारी अक्सीजन बगेरा में तो कोई दिक्कत नहीं आ रही और अभी मैं आपको चेकर क 113 का है और सेजन 96-95 अक्सीजन इतनी है 95 है 94 हो गई ठीक है यहां पर आप शाहिद देख पारें और 104 बार देल धरक रहा है मेरे साब से पता नहीं क्यों ऐसा जब मतलब ओबर पावर लगती है मुझे क्योंकि एक टांग में जोर नहीं होता और दूसरी टांग से पूरा का पूरा जोर लगाना पड़ता है तो अभी तो दूस्तों यही दूआ करूंगा कि कल की रात के जैसा बिलकुल ना हो कि कल वार वार ऐसा हो रहा था कि जब भी मैं सो रहा हुना तो हर भाई आप मानेंगे नहीं हर आदे 15-20 मिनट यार आदा घंटा दो बहुत हो गया 15-20 मिन विलॉग आपको पसंद नहीं तो आज का यह विलॉग आपको पसंद आया होगा दोस्तों कि क्या आपको पता है अभी इतना ही मैं कुछ कर सकता हूं ठीक है उपर से नीचे नीचे से उपर अगर पसंद आया तो प्लीज आर वीडियो को लाइक एंड शेर करना ना भूले अगर आप नहीं आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और दोस्तों इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो डिस्क्रिप्शन को चेक करना बिल्कुल में फूलिएगा आप से फिर उलागात होगी अगली वीडियो में भगवान कर आपका समय शोबो टेक कर एंड बाई बाई